हेलो दोस्तों आप लोगों को थमनेल देखके पता चल ही गया होगा कि आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं हाँ दोस्तों आज की ब्रेकिंग न्यूज आई है पाकिस्तान से कि दाउद इब्राहिम को खाने में जहर दे दिया गया है लेकिन इस मामले में पाकिस्तान सरकार कुछ बताने से मना कर रही है हमारी इंटेलिजेंट्स एजेंट्स के सूत्रों से पता चला है कि दाउद इब्राहिम को खाने में जहर दे दिया गया है और पाकिस्तान सरकार ने दाउद इब्राहेम को पाकिस्तान के एक हॉस्पिटल में एड्मिट कराया है पाकिस्तान सरकार ने पूरे हॉस्पिटल को सिक्यॉर्टी फोर्स से लैस कर दिया है और ISI ने भी अपनी सिक्यॉर्टी लगा दी है बताया जा रहा है कि दाउद इब्राहिम को किसी खास ने ही जहर दिया है पाकिस्तान सरकार ने पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट सेवा बंद कर दी है और न्यूज चनल पर भी किसी को बात लीग करने से मना कर दिया है बताया जा रहा है कि कुछ दिनों से दाउत इप्राइन पाकिस्तान में ही रह रहा था अगर आपको ये न्यूज सॉकिंग लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में